बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो सोशल एक नए vlog के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। तो इसी दुआ के साथ आज के vlog का आगाज़ करते हैं। यहाँ पे बैठी है बेगम साहबा।
अस्सलाम वालेकुम।
आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को बर वक्त मिल सके। तो अच्छा ना, अगले दिन आपने सफाई की, कुछ लोगों ने कहा कि आपकी गली बड़ी गंदी है।
हाँ, गली का अब क्या करें, एक दफ़ा ऊंची करवाई है।
हाँ। <laughs> अच्छा, मैं आपको बताऊं ना, आपको शायद जो गांव वाले नहीं गिरते।
हाँ, चेयर गिर जाएगी, पीछे होके बैठो।
अच्छा, ये जो हमारे गांव का सीन होता है ना, गांव का सीन बड़ा ही अजीब सीन होता है। इस पिछले दिनों ना इसी गली की नाली आई थी, मतलब जो सरकारी तौर पर बनती वो आई थी, तो यहाँ के लोगों ने वो बनने नहीं दी।
हम्म।
यहाँ का शऊर का लेवल ये है, वो ना ईंटें आई, मिस्त्री आए, एक दिन काम भी हुआ, फिर बिलाखिर बंद कर दी गई, नहीं बनी।
हाँ जी। हम्म
तो ये सीन है यहाँ पे शऊर का। और आप कहते हैं कि आगे गंदगी बहुत है, ये ना एक प्लाट खाली पड़ा है, तो पूरे इस एरिया के जितने भी लोग होते हैं ना, यहाँ पे आके गंद फेंकते हैं। अगर किसी को कहें ना कि थोड़ा सा आगे करके यार फेंक दो, क्यों फेंक रहे हो, तो वो सर फाड़ने तक आ जाते हैं।
हम्म।
यहाँ के खासकर ख़वातीन जब घर की सफाई करती हैं तो वही लेके आती हैं।
खैर से यहाँ पे वॉशरूम घर में नहीं बनाए जाते कि घर गंदा हो जाता है, और वॉशरूम के लिए फिर ये ओपन एरिया इस्तेमाल होता है। कई बार हमने भगाया है यहाँ से बच्चों को, और जो बैठी होते हैं घर
<laughs> हाँ, मतलब आप
वॉशरूम होते हैं लेकिन बच्चों को जाने नहीं देते कि बच्चे गंदे कर देंगे, आप लोग बाहर जाके करो।
गंद, हाँ,
तो फिर हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर।
सफाई ये अच्छा खासी साफ़ सुथरी जगह थी, लेकिन इतनी अब गंदी हो चुकी है, किसी से बात करें तो सीधी सीधी लड़ाई डालने वाली बात।
हम्म
उससे बेहतर ये होता है कि चुप कर जाओ यार, कुछ ना कहो, बस ठीक है।
हम्म
इस गली को एक दफ़ा मट्टी डलवा के, ईंटें खुड़वा के, ये फर्श लगा हुआ है सोलंग गली में, कच्ची नहीं है, लेकिन यहाँ की नौबत ये आ चुकी है कि सोलंग नीचे बैठ चुका है, मट्टी ऊपर चढ़ चुकी है, गंद ऊपर आ चुका है, ये पोजीशन है।
हम्म। हाँ जी बिल्कुल। हाँ जी, अब क्या, अब यही है मसला, आप बैठे हैं, क्या कर सकते हैं फिर।
बस फिर चुप कर जाते हैं कि चुप में ही बेहतरी है, इसके अलावा कोई नहीं।
हम्म।
अभी आपको पता है, मैं उस लेवल तक सोचने के लिए अभी एक आध नस्ल और ज़रूरत है,
एक आध नस्ल नहीं, मुझे तो नहीं लगता कि एक आध नस्ल का मामला है ये।
एक से भी ज़्यादा है। हाँ, अभी बड़ा टाइम लगेगा हमें सोचने समझने का कि हमारा फ़ायदा कहाँ पे है, हमारा नुकसान कहाँ पे है। ये अभी बड़ी लंबा प्रोसेस है।
हम्म। सुने, हाय अल्लाह, मैं सुने का। ये देखें जी, कुछ याद आया?
वाह जी वाह। नहीं मेरे, ये तो वही सूट।
बीते लम्हे और ये देखें,
ये तो वही सूट है।
हाँ जी, ये वही सूट है, बड़ा याद आ गया।
हाँ अच्छा, ये सिल गया है।
<laughs> ये वो सूट है। हाँ जी, ये स्टिच हो गया है।
वाह वाह जी वाह, वाह जी वाह।
हाँ जी, और
ये जनाब जी वही सूट है जिसमें इन्होंने झगड़ा बनाया था, झगड़ा मजाक मजाक में सीरियस हो गया था।
हाँ जी, मतलब अब देखिए vlog बनाने के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है, लेकिन ये ना माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त है। ये देखें, और इस तरह मैंने स्टिच करवाया है। तो अभी भी वो कह रही थी कि अगर, हाँ जी तकरीबन तकरीबन है।
ये भी ऐसा है जैसे ये पहन के खड़ी हो। अच्छा चलो, ये भी छोटी सी कुर्ती सी है एक।
हाँ ये ना है ऐसी स्टिच ऐसी करवाई है।
अच्छा।
हाँ जी, तो मैंने कहा वो पहले लंबे लंबे पहनते हैं ना, तो ज़रा चेंज होना चाहिए अब, ठीक है ना, तो इसलिए तो ये बिल्कुल, ये तकरीबन इससे फिर भी लंबा है थोड़ा सा।
ये अच्छा, ये इनका ट्रेंड भी है कि बस आपने छोटे सिलवा लिए?
नहीं नहीं, है भी सही। ये अब मिक्स ट्रेंड है, आपको नहीं पता। हाँ जी, मर्दों को क्या पता, हाँ मर्दों को क्या पता, वो तो एक ही सिलवाते हैं, है ना, है ना।
अच्छा, मुझे नहीं पता, आपको पता है? अच्छा अच्छा, चलो नहीं अच्छा हो गया था, ये सिल गया।
अभी पीको करवाने हैं दुपट्टे, तो इस पे वो करवाऊंगी। वो भेजा था लेकिन शॉप बंद थी जी। तो सुबह सुबह का टाइम है और तसव्वुर चले गए हैं, बल्कि सुबह नहीं काफ़ी टाइम हो गया है। और ये शेरी है, शेरी ने नाश्ता कर लिया है। और पहले जब मैं स्कूल जाती थी, जॉब पे जाती थी, जैसा कि आप लोग अक्सर जानते हैं, तो छोटे बच्चों को साथ ले जाती थी। बेचारे सोए हुए होते थे, जल्दी में ले जाना पड़ता था क्योंकि फिर इनका बहुत प्रॉब्लम हो जाता था, तो फिर ये वहाँ जाके नाश्ता करते थे। तो बड़ा टफ टाइम होता है हर औरत का शादी के बाद ना उसकी लाइफ में आता है, तो इसी वजह से ना बड़ी मुश्किल से गुजारा होता है। एक जो लड़की होती है जब उसकी शादी होती है, वो अपने माँ बाप बहन भाइयों को छोड़ के आती है, तो जब वो अगली फैमिली में जाती है ना, तो उसकी पूरी कोशिश होती है कि वहाँ जो बुज़ुर्ग हैं, वो मतलब उसके सास ससुर हैं, देवर देवरानियाँ, जेठ और इसी तरह नंदे हैं, वो उनको अपने बहन भाइयों माँ बाप की तरह ट्रीट करे। लेकिन लड़की तो हर मुमकिन कोशिश करती है, कुछ वजूहात ऐसी हो जाती हैं जिसके बाद आहिस्ता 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 इंसान ना अपने खौल में लिपटना शुरू हो जाता है, पीछे पीछे हट जाता है। मेरे ख़्याल में ये सबके साथ ऐसा होता है, जब वो देखते हैं कि हालात उनके साथ नहीं सही जा रहे, तो वो इसको ना इग्नोर करना शुरू कर देते हैं। वो अपने ऊपर हर बात सह जाती है लड़की या औरत जो भी कह लें, लेकिन जब उसके बच्चों को इग्नोर किया जाए सिर्फ दिखावे के लिए, और मेरे ख्याल में दिखावा भी नहीं होता, बस इग्नोर किया जाता है। अक्सर अक्सर की किस्मत ऐसी होती है कि उसको ना वो तवक्कुआत नहीं मिलती जो वो दूसरों से करती है या दूसरों के साथ वो रवैया रखती है कि मैं अच्छा करूं, अपने देवर जेठ उन सबको भाइयों की तरह समझूं, नंद को बहन की तरह, सास ससुर को माँ बाप का दर्जा दूं, क्योंकि वो इन सब रिश्तों को छोड़ के आई होती है। लेकिन फिर भी उसको वो पूरा नहीं होता उसके बाद, और उसके बच्चों को जब इग्नोर किया जाता है ना, तो वो फिर बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो जाती है और अपनी लाइफ में पीछे हट जाती है और अपने काम से काम रखती है। मेरे ख्याल में बेहतर भी यही होता है, किसी के साथ लड़ाई झगड़ा ज़बान दराजी करने से बेहतर है अपना, क्योंकि आजकल हक नहीं मिलता, तो बेहतर है छीनने से बेहतर है इंसान सब्र शुक्र के साथ ना पीछे हट जाए। तो बस यही चलता रहता है हर एक की लाइफ में, हर कोई टफ लाइफ गुजारता है, तो अल्लाह ताला उनकी मुश्किलें आसान करे, उनको सब्र दे, क्योंकि मुश्किलें तो आनी है हर लाइफ में। तो जी शहरी रेडी हो चुका है, तो बस यही हर एक की लाइफ में होता है जो एक छुपी हुई साइड है, तो जिसको कोई नहीं दिखाना चाहता, हर कोई खुश रह के ये बताना चाहता है कि मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश हूँ। तो शहरी बाबा रेडी हो गए हैं, अब शहरी पढ़ेगा। चलो शहरी पढ़ो। रेड, पहले बताओ कलर बताओ, red, green,
Red, green, blue, yellow, black,
blue, yellow, black, purple तो है नहीं, यहाँ पढ़ो purple, green,
purple, green,
orange.
orange.
Clapping करो अपने लिए। तो माशाल्लाह से शहरी ने पढ़ लिया है जी। तो ज़ुरैज़ के गजरेले की फरमाइश भी पूरी हो गई और उसने आज मेरे साथ बहुत सारा काम करवाया है, तो अब उसकी है कि क्रिस्पी लेग पीस बना के दें, तो उसकी तैयारी कर रही हूँ। ये दो लेग पीस पड़े थे, ये इस तरह इस लेग को उठाया है हमने और इसमें नमक भी डालना है अपने मैदे में। इसके अंदर अच्छी तरह हम ऐसे करेंगे, ये देखें, इसको एक दफ़ा फिर डिप करेंगे हम पानी में, बिल्कुल एक सेकंड के लिए। ये निकाल लिया, फिर इस मैदे में रखेंगे। गीले गीले को हाथ नहीं लगाना आपने, इसको फिर ऐसे घुमाते रहेंगे क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। ये देखिए इस तरह करके अंदर डाल देंगे और दूसरे को भी बना लेंगे। ये देखिए, ये देखिए
हाँ जी, मेरे सैंडविच आ गए।
जी, तो ये देखें, अब इधर देखें, गरम होगा, अभी मैं चूल्हे से उतार के आया हूँ। दिखाओ इधर, ये देखिए, शहरी ने भी खाना है।
उसे देखना शेरी का,
ये ना बहुत गर्म है और यहाँ ये कार्टून देख रहे हैं, तो चलें एंजॉय करें।
और यहाँ पे कार्टून देख रहे हैं।
ये शकरकंदी अभी भी हमने ओवन में उबाली है और अब इसको छीला जा रहा है और फिर इसको नोश किया जाएगा गर्मा गर्म।
हाँ जी, नोश नोश नहीं, तनावल।
अच्छा खरगोश तनावल किया जाएगा, सॉरी सॉरी, नोश नहीं भाई, तनावल किया जाएगा जी इसको।
हाँ जी, नोश पानी वाली चीज। हाँ जी।